दिल्ली से अंबाला को जाने वाली हाईवे पर रोज की तरह गाड़ियां मंगलवार को भी दंदनाती हुई आगे की ओर बढ़ रही थी। ट्रक वालों की लाइन थी, बस वालों की लाइन थी, फोर व्हीलर से लेकर टू व्हीलर तक वाले दंदनाते हुए तेज रफ्तार से आगे की ओर जा रहे थे। इस बीच दिल्ली से अंबाला की ओर एक नेता का काफिला उसी रोड से गुजर रहा होता है। अचानक काफिले की एक गाड़ी ट्रक के बगल में रुकती है। ट्रक चालक को हाथ दिया जाता है, अरे भैया ट्रक रोक दो। ट्रक चालक ट्रक रोकता है। काफिले में शामिल एक गाड़ी से निकलकर एक व्यक्ति ट्रक में सवार हो जाता है और वह व्यक्ति ट्रक में सवार होकर ट्रक ड्राइवर के साथ दिल्ली से अंबाला तक जाता है और इस बीच वह ट्रक ड्राइवरों की समस्या पूछता है, कैसे उसकी जिंदगी कटती है, इन तमाम चीजों को लेकर जानकारियां लेता है। और इस बीच सड़क से गुजर रहे लोग जब देखते हैं कि उस गाड़ी में सवार वो व्यक्ति कोई आम आदमी नहीं है तो सब हैरान हो जाते हैं। उस गाड़ी में सवार वो व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि वो नेता था जिसे देश का बच्चा बच्चा जानता है, नाम Rahul Gandhi है। Rahul Gandhi जो कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष हैं, वही Rahul Gandhi जो वायनाड के सांसद थे, जिनकी सदस्यता हाल में ही गई है। Rahul Gandhi दिल्ली से शिमला जा रहे थे, लेकिन इस बीच दिल्ली से अंबाला जाने वाले हाईवे पर वो ट्रक में सवार हो गए। ट्रक चालकों से पूछने लगे कि आखिरकार भैया तुम्हारी दिन कैसे कटती है। साथ ही साथ वो पूछने लगे कितना दुख और कितना सुख है। वो पूछने लगे कि आखिरकार कैसा लगता है ड्राइवर की नौकरी। Rahul Gandhi इन तमाम सवालों को लेकर जवाब लेते रहे और इस बीच Rahul Gandhi का काफिला एक लाइन होटल पर रुकता है। लाइन होटल पर Rahul Gandhi अन्य ट्रक चालकों से भी पूछते हैं कैसे हो। Rahul Gandhi साथ ही साथ ट्रक चालकों से बातचीत भी करते हैं। जिन लोगों ने भी ये दृश्य देखा सब हैरान हो गए कि अरे भैया Rahul Gandhi तो जमी पर उतर गए हैं, Rahul Gandhi तो ट्रक पर सवार होकर घूम रहे हैं। और ये तस्वीरें जब सामने आई तो लोगों ने तारीफ भी की, लोगों ने ताने भी मारे, Rahul Gandhi को लेकर चर्चा भी हुई। सोशल मीडिया पर Rahul Gandhi की वो तस्वीर छाई हुई है। वो तस्वीर हम आपको दिखा भी रहे हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों में दिल्ली से अंबाला जाने वाले मुख्य सड़क पर Rahul Gandhi कैसे ट्रक में आपको नजर आ रहे होंगे, ट्रक में बैठे नजर आ रहे होंगे। और ये तस्वीर देखकर आप ये मत सोचिए कि ये Rahul Gandhi नहीं है, ये Rahul Gandhi ही हैं। ये वो Rahul Gandhi हैं जिनके पिता इस देश के प्रधानमंत्री रहे हैं। ये वो Rahul Gandhi हैं जो कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष रहे हैं। ये वो Rahul Gandhi हैं जिन्हें देश का बच्चा बच्चा जानता है। कर्नाटक की सियासी थकान और मैदानों में पड़ रही भारी गर्मी से राहत पाने के लिए कांग्रेस नेता Rahul Gandhi हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला पहुंचे हैं। यह उनका निजी दौरा है। यहां पर वह अपनी बड़ी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा के घर रुके हैं। प्रियंका गांधी ने शिमला के छरबरा में घर बनाया है और वहीं पर Rahul Gandhi जा रहे हैं। लेकिन इस बीच उस लाइन होटल की भी तस्वीर आपके सामने है और आप देख सकते हैं दिल्ली से चंडीगढ़ तक ट्रक में सवार होकर आए Rahul Gandhi कैसे ट्रक चालकों की समस्या सुनने को प्रयासरत हैं। साथ ही साथ वो समझ रहे हैं कि आखिरकार ट्रक चालकों की तकलीफें क्या हैं। उन्होंने उनकी समस्याओं पर भी बात की है। कांग्रेस ने Rahul Gandhi का ये वीडियो अपने फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर भी शेयर किया है। वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है, Rahul Gandhi truck ड्राइवर्स की समस्या जानने उनके बीच पहुंचे। उन्होंने उनके साथ दिल्ली से चंडीगढ़ तक सफर किया। फिलहाल Rahul Gandhi अपनी बहन प्रियंका गांधी के घर शिमला पहुंचे हैं। कांग्रेस ने हिमाचल में सरकार बनने के बाद अब ओपीएस बहाल कर दी है। इसी के चलते अब प्रदेश के कर्मचारियों ने धर्मशाला में आभार रैली रखी है। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, Rahul Gandhi के उस तस्वीर को लेकर आप जो चर्चा हो रही है, ये वो तस्वीर है जब Rahul Gandhi ट्रक में सवार हो जाते हैं, जब Rahul Gandhi खास से आम हो जाते हैं और ये नजर आता है कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद कांग्रेस को कर्नाटका में मिली सफलता के बाद Rahul Gandhi अब जमीनी स्तर के नेता हो गए। हवा हवाई वाले नहीं, Rahul Gandhi ट्रक में सवार हो गए हैं। Rahul Gandhi ट्रक चालकों से भी पूछ रहे हैं, कैसे हो दोस्त। फिलहाल आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।